नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी चैनल Health and Kidney में। दोस्तों, kidney जो होती है वो कभी भी बिना कारण फेल नहीं हो सकती। इसको फेल होने के लिए कुछ ना कुछ कारण होते हैं, जिनमें से दो सबसे बड़े कारण हैं। एक है high blood pressure और दूसरा है हाई शुगर। अब ये दोनों ही चीज़ हमारे शरीर में बचपन से तो नहीं होते हैं, तो ये धीरे धीरे डेवलप होते हैं और इनके डेवलप होने में और kidney को फेल करने में साथ ही साथ इसमें स्ट्रेस यानी कि टेंशन कितना रोल अपना निभाता है, ये हम आज इस वीडियो में देखेंगे। साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि अगर आपकी kidney अभी फेल है और आप डायलिसिस पे हो तो आपको क्या किया जाए कि आप अपनी kidney को ज़्यादा बीमार होने से या ज़्यादा खराब होने से बचा सके। स्ट्रेस, तनाव, टेंशन या फिर डर, ये सब चीज़ें एक दूसरे से काफ़ी हद तक मिलती जुलती है, जिसके लक्षण भी ऑलमोस्ट सेम होते हैं और उसके उपाय भी सेम होते हैं। जिसको भी ऐसा कुछ फील होता है तो उस इंसान की भूख धीरे धीरे कम हो जाती है या फिर भूख बिल्कुल ही नहीं लगती। धीरे धीरे उसकी सोचने की या निर्णय लेने की क्षमता कम हो जाती है। उसको रात रात भर नींद नहीं आती है, नींद धीरे धीरे कम हो जाती है और पूरी पूरी रात तक वो विचारों में और ख्यालों में डूबा रहता है। अगर आप में भी ऐसे किसी टाइप के लक्षण दिखते हैं तो आपको भी ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगा। हमारी बॉडी में चौबीस घंटे पुराने सेल्स मरते हैं और नए नए सेल्स बनते रहते हैं, और ये जो पुराने सेल्स होते हैं वो मरने की पूरा दिन प्रोसेस चालू रहती है, चौबीस घंटे वो चालू ही रहता है। नए सेल बनने की प्रोसेस होती है वो रात को नींद में होती है। जब हम सोते हुए होते हैं तब हमारी बॉडी रिकवरी मोड पे होती है, जब वो पूरा रिफ्रेश होती है, ठीक है। जब स्ट्रेस वाला इंसान होता है जिसकी नींद कम हुए या फिर कोई कम सोता है, कम आराम लेता है, तो उसकी बॉडी पूरी रिकवर नहीं हो पाती है। kidney का भी कुछ ऐसा ही है। जब इंसान स्ट्रेस में होता है तब बीमार kidney को रिपेयर होने का टाइम नहीं मिलता है और इसी वजह से kidney ज़्यादा से ज़्यादा फेल होती रहती है, ज़्यादा से ज़्यादा बिगड़ती रहती है। जब इंसान स्ट्रेस में होता है तो उसके दिमाग पर बहुत सारा लोड यानी कि प्रेशर आ जाता है और उसकी वजह से सीधा प्रेशर बढ़ता है हमारे हार्ट पे। और हार्ट जो होता है उसका काम होता है ब्लड को आगे धक्का मारने का, और जो ब्लड आगे जाके हमारी kidney में जाता है। और जब ब्लड को ज़्यादा धक्का मिलेगा हार्ट से तो ब्लड की जो ब्लड जो जिस नलियों से हमारे kidney में जाता है वो नलियाँ एकदम सिंपल होती है, बहुत ही नाजुक और एकदम पतली होती है। तो जब ब्लड उसमें सिंपल तरीके से अगर फ्लो कर रहा है, कोई ज़्यादा प्रेशर नहीं है और नॉर्मल तरीके से अगर फ्लो हो रहा है तो वो नॉर्मल तरीके से आगे जा रहा है, तो जिसको कोई जिससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्यों अब हो क्या रहा है कि ब्लड ज़्यादा स्पीड में आ रहा है। अगर जब स्पीड में आएगा तो हम मैं आपको एक एग्जांपल बताऊं कैसा होगा। जब हम अपने घर की कोई पानी की नल, पानी की पाइप होती है, उसको अगर हमने ऐसे ही पकड़ रखा है कि जिसमें से पाइप में से पूरा पानी धीरे धीरे, तो वो पानी धीरे धीरे करके नीचे गिरता है। पर जब उसका उसका जो छेद है उसको दबाया जाए या फिर आधा कर दिया जाए तो ये पानी जो है वो पूरा स्पीड में आगे जाता है, पूरा फोर्स में थोड़ा दूर तक जाता है, क्योंकि उसमें प्रेशर बनता है। और ये प्रेशर आगे स्पीड में जाता है। अब हमारी जो नलियाँ होती है ब्लड की, उसमें भी इसी तरह से होता है। वो नली होती है बहुत नाजुक, बहुत पतली, बहुत सेंसिटिव होती है। जब इस पर प्रेशर बढ़ता है तो ज़्यादा स्पीड में फ्लो आ रहा है तो ये नलियों में, ये नलियाँ इतनी कैपेबल नहीं होती है कि वो इतना प्रेशर सहन कर पाए। तो ये क्या होती है, इसके ऊपर सूजन आ जाती है। अब सूजन आ जाने की वजह से ये उसका मुंह थोड़ा पतला हो जाएगा। पतला हो जाने की वजह से जो ब्लड आता है वो ज़्यादा फोर्स में आगे जाएगा, ज़्यादा स्पीड में आगे जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर भी ब्लड जमा रह, जमा हो जाएगा ये पाइप में भी, और इसकी वजह से हार्ट को भी ज़्यादा तकलीफ देनी पड़ेगी, हार्ट ज़्यादा धक्का मारेगा और उसी ज़्यादा धक्के से फिर से इसको सूजन बढ़ेगी, इसका हॉल फिर से छोटा होता जाएगा ये पाइप का, और आगे ब्लड जो जाएगा वो बहुत स्पीड में जाएगा, एकदम धक्का लगेगा। जो धक्का लगेगा आगे वहाँ आगे वहाँ पर भी वो डैमेज करेगा पाइप को, क्योंकि वहाँ स्पीड से अगर एक ही जगह पे मार पड़ता रहेगा तो वो पाइप भी डैमेज होती जाएगी। तो ये पूरी जो प्रोसेस है वो पूरी डैमेज होने की प्रोसेस है, और इसको रिकवर होने का टाइम नहीं मिलता क्योंकि आपकी नींद भी कम है। तो ये जो हो रहा है हाई ब्लड प्रेशर की वजह से, और साथ ही साथ ये जो होता है इसकी वजह से ब्लड प्रेशर और बढ़ता है, और ये पूरी साइकिल इसी तरह से बढ़ती रहती है, और जिसके जिसकी वजह से पूरा मार पड़ता है आपकी kidney को। तो ये धीरे धीरे ये सारी पाइप्स डैमेज होती है और आगे जाके नेफ्रॉन्स भी डैमेज होते रहते हैं, और इस वजह से आपकी kidney fail होती है। आपने देखा होगा कभी भी कि जिसकी हाई बीपी है वो ज़्यादा स्ट्रेस में होता है, और जिसका जो स्ट्रेस में होता है उसी को ज़्यादा हाई हाई शुगर की भी प्रॉब्लम रहती है। तो ये हाई बीपी और हाई शुगर को कंट्रोल करना बहुत ही बहुत ही ज़रूरी है, और इसको कंट्रोल बहुत आसानी से किया जा सकता है। ये बहुत अच्छी बात है। पूरे वर्ल्ड लेवल में, पूरे वर्ल्ड पे हर एक कंट्री में इसकी कुछ सामान्य टिप्स आपको दी जाती है जो आपके रेगुलर ज़िंदगी में इसको आप अपनाए तो kidney को फेल होने से या फिर हाई बीपी को, हाई शुगर को आप कंट्रोल कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। जब इसी तरह से शुगर बढ़ती है आपकी बॉडी में तो वो क्या करती है कि आपकी kidney को वो ज़्यादा वर्क करना पड़ता है, क्योंकि kidney का काम ही है ब्लड में से एक्स्ट्रा शुगर, ज़्यादा जो शुगर है उसको निकाल के यूरिन में बाहर फेंकने का। अब आप शुगर ज़्यादा ले रहे हो उसकी वजह से आपके कर, आपकी kidney को ज़्यादा काम करना पड़ रहा है, और अगर आपकी kidney ऑलरेडी बीमार है तो उसी टाइम आप अगर शुगर ज़्यादा लोगे तो उसका ऊपर और ज़्यादा लोड बढ़ेगा और kidney जल्दी से बीमार होगी। पर अगर आपको इन सबसे बचना हो तो आसान सॉल्यूशन है। देखिए, सबसे पहला एक सॉल्यूशन है रिलैक्स योरसेल्फ। ये बहुत ही आसान है। आपको अपने आप को रिलैक्स रखना है, आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको कोई प्रेशर नहीं लेना है, आपको ज़्यादा सोचना नहीं है, बस आराम से रहो। और ये बहुत ही आसान है। अगर आप आपको पता है कि इसको कैसे ओवरकम किया जाए, किस किस तरह से आप अपने आप को रिलैक्स रख सकते हो। जो भी आपको पसंद का काम है वो करिए, जो भी आपको पसंद का काम नहीं है वो मत करिए। जिसमें से आपको टेंशन लगता है, जहाँ से भी आपको टेंशन मिलता है वो सारे रास्ते बंद कर दीजिए। वो कोई दोस्त है, कोई रिलेटिव है जो आपको टेंशन देते हैं, कोई न्यूज़ है, कोई टीवी चैनल है, या फिर आपको यूट्यूब में एक टाइप के कुछ वीडियोस देखते हो, जैसे कि पॉलिटिक्स वीडियो देखते हो या फिर फाइटिंग वाले या फिर मारा मारी वाले, स्ट्रेस वाले, ये सब वीडियोस आप देखना बंद कर दीजिए।
Crime, ऐसे क्राइम एपिसोड्स देखना बंद कर दीजिए। ये सब आपके दिमाग को स्ट्रेस देते हैं, क्योंकि जब जब आप वो देख रहे होते हैं तो आपका दिमाग कांस्टेंट उसके हर एक शब्द पे ध्यान देता है और बारीकी से ध्यान देने पर इसकी जो मेमोरी होती है, रैम, वो यूज़ होती है। जैसे हम मोबाइल में या कंप्यूटर में यूज़ करते हैं, कभी हम गेम खेलते हैं तो वो कंप्यूटर या मोबाइल जल्दी हीट हो जाता है, क्योंकि वो हर एक एक्शन को हर एक सेकंड में कुछ ना कुछ एक्शन करता रहता है। तो हमारा दिमाग भी उस तरह जब ध्यान से कुछ सुनता है या फिर ध्यान से कुछ ध्यान कर रख के कुछ काम करता है तो उसको टेंशन बढ़ता है, वो गर्म हो जाता है। जिस तरह से मोबाइल और कंप्यूटर गर्म होते हैं उस तरह से दिमाग भी गर्म हो जाता है और उसकी वजह से अंदर के न्यूरॉन्स जो होते हैं वो स्ट्रेस में आ जाते हैं। तो ये सब काम आपको पहले बंद करना है। अगर हमारी गाड़ी इस तरह से जा रही है, अगर हमें उसको रिवर्स लाना है तो क्या करेंगे? सबसे पहले उसकी स्पीड कम करेंगे, उसको स्टॉप करेंगे और फिर उसको रिवर्स में ला पाएंगे। तो सबसे पहले आपको जो आपका काम बिगाड़ रहा है उन सबको बंद करना है। अल्कोहल, कोल्ड ड्रिंक्स, सिगरेट, ये सब चीज़ें आपको बंद करनी है। ज़्यादा कॉफ़ी पीना भी ख़राब है। कॉफ़ी में कैफीन होता है और ज़्यादा कैफीन आपको स्ट्रेस लाता है। हम ऐसा मानते हैं और कई सुनी बातें हैं कि मैं दारू पीने से या सिगरेट पीने से या फिर कॉफ़ी पीने से मेरा दिमाग हल्का हो जाता है, लेकिन ये मेडिकली गलत है। ये आपको लगता है मेंटली, पर ये होता नहीं है, ये उल्टा आपका स्ट्रेस बढ़ाता है। तो ये सब चीज़ें बंद कर दीजिए। नॉनवेज खाना बंद कर दीजिए, क्योंकि उसमें हाई प्रोटीन होता है। हाई प्रोटीन भी आपके दिमाग को, आपके ब्लड को, आपके kidney को ज़्यादा टेंशन देता है, ज़्यादा काम करने का ओवरलोड देता है। तो ये सब चीज़ें बंद कर दीजिए। रिलैक्स रहने के म्यूज़िक सुनिए, इंस्ट्रूमेंटल म्यूज़िक सुनिए, जो आपको यूट्यूब में मिल जाएंगे, फ्री में होते हैं। इंस्ट्रूमेंटल म्यूज़िक आप सर्च करोगे तो हिंदी सॉन्ग्स के भी म्यूज़िक आपको इंस्ट्रूमेंटल मिल जाएंगे और ये आपके दिमाग को शांत करेंगे। आप यूट्यूब में ऐसा भी सर्च कर सकते हैं कि रिलैक्सिंग हिंदी सॉन्ग्स, आपको हिंदी सॉन्ग्स पसंद है, रिलैक्सिंग हिंदी सॉन्ग्स आप सर्च करोगे, स्लीपिंग हिंदी सॉन्ग्स, ऐसा कुछ सर्च करोगे, जो स्मूथ म्यूज़िक होता है, शांत म्यूज़िक, वैसे वाले गाने आपको मिलेंगे वहाँ पर। बस वैसे गाने आपके साथ रहेंगे तो आपका दिमाग ऑटोमेटिकली शांत होता रहेगा। दिमाग को शांत रखना बहुत ही ज़रूरी होता है इस प्रोसेस में। आप अच्छा खाना खाइए, कॉमेडी वीडियोस देखें, कपिल शर्मा के वीडियोस देखें, मैं आपको प्रमोट नहीं करता हूँ, लेकिन ऐसे कॉमेडी वीडियोस देखें आप, परेश रावल की कॉमेडीज देखिए, किसी की भी कॉमेडी देखिए, तारक मेहता का उल्टा चश्मा, जेठालाल के एपिसोड देखिए, आपको बहुत ही मजा आएगी, खुशी मिलेगी आपको, खुश रहोगे, आप हंसोगे तो हंसने के मौके मिलते हैं ये सब वीडियो से, तो आप हंसिए, खुश रहिए, ये सब जरूरी है। दूसरा, आप पॉलिटिकल वीडियो से दूर रहिए और जो गलत न्यूज़ है जो मार्केट में फैलते हैं उन सब से दूर रहिए। अपने दोस्तों के साथ कहीं घूमने जाइए, भले एक ही दिन में अपने ही सिटी में, आपके पास ज़्यादा बजट ना हो, अपने ही सिटी में घूमने जाइए। कोई भी ऐसी जगह जाइए जहाँ पर आपको अच्छा लगता हो, कोई गार्डन में जाके बैठिए, कहीं मंदिर मस्जिद, जहाँ भी आपको शांति मिलती है वैसी कोई जगह जाइए। जहाँ पे शोर शराबा हो, ज़्यादा भीड़ भाड़ हो, वैसी जगह ना जाइए। कोई शांत जगह जाइएगा, जाओगे तो आपके दिमाग में जो अभी जो आपके प्रोसेस, अगर नेगेटिव विचार आपके दिमाग में चल रहे हैं तो वो शांत हो जाएंगे। तो ये सब बेसिक चीज़ें आपको करनी है।
अब ये बात हुई, ये आपके बीपी को कंट्रोल कर लेगी, लेकिन शुगर का क्या? शुगर इस तरह से कंट्रोल नहीं होती है। शुगर को कंट्रोल करने के लिए आपके पास मेडिसिन्स है। तो कुछ बीपी की या शुगर की कुछ मेडिसिन्स लेने से अगर वो पूरी जो प्रोसेस है जो मैं आपको बताया, यहाँ पर जो आपको ब्लड के अंदर प्रेशर आएगा, यहाँ पर सूजन हो जाती है, इन सब को अगर प्रेशर को कम किया जा सकता है तो ये सब की नौबत ही नहीं आएगी। ठीक है, तो ये तो बहुत ही आसान तरीका हो गया kidney को बचाने का। तो आशा रखता हूँ आप स्ट्रेस लेना बंद कर दीजिएगा और बीपी और शुगर की अगर आपके पास दवाई चलती है या फिर नहीं भी चलती है तो आपको बीपी या शुगर की रेगुलर दवाइयाँ लेनी शुरू कर देनी चाहिए, जिससे कि आप अपनी kidney को बीमार या फिर ज़्यादा बीमार होने से बचा सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपको कोई क्वेश्चन हो, कुछ सलाह हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आपको बहुत ही जानकारी वाले वीडियो मिलेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद।